Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे पिछले जनवरी माह के टॉप 50 करंट अफेयर की वीडियो। तो इस वीडियो को आप कंप्लीटली ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएँगे जो कि करंट अफेयर से रिलेटेड होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो में मैंने 50 क्वेश्चंस रखे हैं। इन सभी क्वेश्चंस को आप अपनी तरफ से भी सॉल्व कर सकते हैं और मैं भी इन सभी क्वेश्चंस के आंसर बताऊँगा और इससे संबंधित जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट हैं और एक्सप्लेनेशन होगी वो भी बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस तरह की वीडियोज में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही मिलते हैं जो कि पूरे मंथ से रिलेटेड होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है option C Sudhir Bhargava, right. तो सुधीर भार्गव नए केंद्रीय सूचना आयुक्त बने हैं और इन्होंने सीसीआई सूचना के अधिकार के नियम के अंतर्गत अपना अपनी नियुक्ति हासिल की है, राइट। जब आपका फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के रूप में हाल ही में किसे नामित किया गया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है option A Smriti Mandhana, right. तो इनको woman cricketer of the year के रूप में नामित किया गया है और उन्होंने 2018 में टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों में 622 रन के साथ 12 एक दिवसीय मैचों में कुल छह सौ उनहत्तर रन बनाए थे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में चेंजिंग इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, इनमें जो राइट आंसर है मनमोहन सिंह। तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने चेंजिंग इंडिया पुस्तक लिखी है, ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा वी के यादव, ऑप्शन यहाँ पर बी सही होगा। तो उन्होंने अश्वनी लोहानी का स्थान लिया है जो कि 31 दिसंबर 2018 को सेवानिवृत्त हो चुके हैं। और ये जो वी के यादव हैं वे दक्षिण मध्य रेलवे के महाप्रबंधक के रूप में भी कार्य कर चुके हैं और 1980 बैच के I R S E E अधिकारी हैं, राइट। आपका फोर्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में एक्सिस बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है अमिताभ चौधरी, ऑप्शन सी सही होगा। तो हाल ही में अमिताभ चौधरी को एक्सिस बैंक ने अपने प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है और वो 1 जनवरी 2019 से उन्होंने अपना कारोबार ग्रहण किया है। और HDFC standard life insurance के वो पूर्व एमडी और सीईओ भी रह चुके हैं। और एक्सिस बैंक की बात करें तो इसका मुख्यालय मुंबई में है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस देश ने हाल ही में पक्षपात का हवाला देते हुए यूनेस्को को छोड़ दिया है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है अमेरिका और इजराइल, यानी कि इन दोनों देशों ने पक्षपात का हवाला देते हुए संयुक्त राष्ट्र की एक संस्था यूनेस्को को छोड़ दिया है। तो इस तरह से ऑप्शन आपका यहाँ पर सी सही होगा, यानी कि उपरोक्त दोनों, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में जेयर बोल्सोनारो को किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने शपथ ली है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्राज़ील। ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। तो एक जनवरी 2019 को हाल ही में उन्होंने शपथ ली है और उन्होंने वामपंथी प्रतिद्वंदी फर्नांडो हदाद को हराया है और चौरानवे प्रतिशत वोटों की गिनती के बाद उन्हें सुप्रीम इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल द्वारा विजेता घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किस देश ने ओपेक से अंतिम रूप से अपनी सदस्यता वापस ले ली है? तो इसका जो राइट आंसर है कतर। ऑप्शन यहाँ पर ए सही होगा। तो कतर तेल उत्पादन करने वाले देशों के दल यानी कि ओपेक को छोड़ने वाला पहला खाड़ी देश बन गया है। और मैं आपको बता दूँ कि कतर तरलीकृत प्राकृतिक गैस एलएनजी इसका दुनिया का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता देश है। ओपेक की बात करें तो ओपेक पंद्रह देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है जिसकी स्थापना सन 1960 में हुई थी, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जालंधर में, ठीक है। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ये जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस है इसका विषय क्या है, तो इसका विषय है future India science and technology. और नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री के पद संभालने के बाद भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उनका पांचवां संबोधन रहा है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number ten, Mount Vinson जो कि अंटार्कटिका की सबसे ऊँची चोटी है उस पर चढ़ने वाली पहली दिव्यांग महिला कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा अरुणिमा सिन्हा। ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा, ठीक है। अरुणिमा सिन्हा के अलावा 30 वर्षीय इन्होंने पाँच महाद्वीपों की सबसे ऊँची जितनी भी चोटियाँ हैं उन पर भी उन्होंने चढ़ाई की है और वो सभी सातों महाद्वीपों पर चढ़ाई करने की योजना बना रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में सत्ताईसवां विश्व पुस्तक मेला कहाँ पर शुरू हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। ऑप्शन यहाँ पर बी सही होगा। तो सत्ताईसवां नई दिल्ली पुस्तक मेला हाल ही में शुरू हुआ है और इसका विषय है रीडर्स विद स्पेशल नीड। और ये महात्मा गांधी का ये जो वर्ष है वो 150वीं जयंती का वर्ष है, तो उसको चिन्हित करने के लिए महात्मा गांधी से संबंधित वहां पर एक विशेष प्रदर्शनी भी लगाई गई है और इसमें 20 से अधिक इस प्रदर्शनी में भाग ले रहे हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve, Asia competitive institute द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार ease of doing business index में किस राज्य को पहला स्थान मिला है? तो इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। ऑप्शन सी सही होगा। तो आंध्र प्रदेश 21 राज्यों की एक इंडेक्स जारी की गई जिसमें पहले पर है, जबकि महाराष्ट्र और दिल्ली को इसमें क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान मिला है, राइट। यहाँ पर आंध्र प्रदेश की बात की गई, मैं आपको बता दूँ आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं एन चंद्रबाबू नायडू और राज्यपाल हैं E S L Narasimhan, right. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, हाल ही में एसएसबी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो इसके जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है कुमार राजेश चंद्र, ऑप्शन ए सही होगा। तो नागरिक उड्डयन सुरक्षा प्रमुख और वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी कुमार राजेश चंद्र को सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का महानिदेशक चुना गया है और वो बिहार कैडर के उन्नीस सौ पचासी बैच के आईएएस अधिकारी भी रहे हैं। एसएसबी की बात करें तो इसमें कुल अस्सी हजार कर्मचारी हैं जो कि नेपाल और भूटान के साथ भारत की और भी सीमाओं की रक्षा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, हाल ही में विश्व बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसने इस्तीफा दे दिया है? तो इसका जो राइट आंसर है जिम योंग किम, ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। तो उनका जो इस्तीफा है वो 1 फरवरी 2019 से प्रभावी हो चुका है और उनसठ वर्षीय जिम योंग किम 2017 में दूसरी बार पांच वर्ष के कार्यकाल के लिए चुने गए थे और 2022 तक उनका कार्यकाल था, लेकिन अभी उन्होंने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, हाल ही में वी आर डिस्प्लेस्ड नामक पुस्तक किसने लिखी है? देखिए एग्जाम में बुक से रिलेटेड भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इनसे रिलेटेड भी आपको सभी क्वेश्चंस कंप्लीट करने हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर होता है मलाला यूसुफजई, राइट। तो नोबेल शांति पुरस्कार विजेता और पाकिस्तानी कार्यकर्ता मलाला यूसुफजई ने किताब लिखी है जिसका शीर्षक है we are displaced my journey and stories from refugees girl around the world, और इस शीर्षक के साथ उनकी ये पुस्तक जारी की गई है और वो नोबेल पुरस्कार विजेता भी रही हैं। तो आप ध्यान रखिएगा, ये बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए सेफ डे मिशन के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है बीरेंद्र प्रसाद वैश्य, ऑप्शन यहाँ पर बी सही हो जाएगा। तो भारतीय भारोत्तोलन महासंघ आईडब्ल्यूएफ के जो अध्यक्ष हैं बीरेंद्र प्रसाद वैश्य, उनको 2020 के टोक्यो ओलंपिक के लिए भारत के सेफ डे मिशन के रूप में नामित किया गया है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ओलंपियाई जो खेल हैं तो 2020 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के नाम में इनको जाना जाएगा और इसमें 24 जुलाई से 9 अगस्त 2020 तक ये आयोजन होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, निकोलस मादुरो ने किस देश में दूसरे कार्यकाल के लिए राष्ट्रपति पद की शपथ ली है? तो इसका आंसर हो जाएगा वेनेजुएला, ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा। तो वेनेजुएला की बात करें तो वहां की राजधानी है काराकास और वहां की मुद्रा है वेनेजुएला बोलिवर। और ये मैं आपको बता जाना चाहूंगा कि ये जो निकोलस मादुरो हैं उन्होंने वेनेजुएला देश की जो आर्थिक स्थिति है उससे उबरने के लिए प्रमुख वादे के कारण उनकी जीत हुई है और राष्ट्रपति के रूप में उनके दूसरे कार्यकाल की उन्होंने अभी हाल ही में शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, किस राज्य में हाल ही में अमा घरे एलईडी योजना शुरू की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है ओडिशा, ऑप्शन सी सही होगा। तो ओडिशा सरकार ने हाल ही में 11 जनवरी 2019 को अमा घरे एलईडी योजना शुरू की है और इस योजना के तहत राज्य में लगभग पचानवे लाख परिवारों को चार एलईडी बल्ब प्रत्येक निःशुल्क प्रदान किए जाएँगे और सभी बल्ब 9 वाट के होंगे, राइट। तो ये जो योजना है वो ओडिशा राज्य में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने वन फैमिली वन जॉब योजना शुरू की है? यानी कि एक परिवार में एक सरकारी नौकरी की जो योजना है वो सिक्किम राज्य में शुरू की गई है। तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। तो सिक्किम के मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग ने वन फैमिली वन जॉब योजना शुरू की है और इसके तहत सरकार के 12 विभागों में ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर नई भर्ती निकाली जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सिक्किम की बात की गई तो मैं आपको बता दूं सिक्किम की राजधानी है गंगटोक और वहां के राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद और सिक्किम के सीएम पविंग चामलिंग स्वतंत्र भारत के सबसे लंबे समय तक कार्यशील मुख्यमंत्री भी रहे हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कौन सा राज्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 10% आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा गुजरात, ऑप्शन यहाँ पर ए सही होगा। तो गुजरात सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण को लागू करने वाला पहला राज्य बना है और इस पर राष्ट्रपति ने हाल ही में अपनी स्वीकृति भी प्रदान की है। गुजरात की बात की गई है तो मैं आपको बता दूं गुजरात की राजधानी गांधीनगर, यहाँ के जो सीएम है वो है विजय रूपानी और गवर्नर है ओम प्रकाश कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, हाल ही में प्रीमियर बैडमिंटन लीग का खिताब किसने जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा बेंगलुरु रैप्टर्स, ऑप्शन यहाँ पर ए सही होगा। तो बेंगलुरु रैप्टर्स ने अपना पहला प्रीमियर बैडमिंटन लीग पीबीएल खिताब जीता है और उसने खिताबी मुकाबले में मुंबई रॉकेट्स को 4-3 के अंतर से पराजित किया है और इसमें स्टार खिलाड़ी किदाम्बी श्रीकांत, वू जे ट्रैक और मेंस डबल्स की जोड़ी भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय महिला बॉक्सिंग टीम के कोच के रूप में किसे नामित किया गया है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है मोहम्मद अली कमर, ऑप्शन सी सही होगा। तो राष्ट्रमंडल खेलों में मुक्केबाजी में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीतने वाले व्यक्ति मोहम्मद अली कमर ने देश की महिला मुक्केबाजी के लिए मुख्य कोच का पदभार हाल ही में ग्रहण कर लिया है और उन्होंने अनुभवी शिव सिंह थापा की जगह ली है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों ईएमआरएस की पहली राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिता 2019 कहां पर शुरू हुई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हैदराबाद, राइट। ध्यान रखिएगा हैदराबाद में इसकी शुरुआत हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, आईसीसी के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति हुई है? तो इसका जो राइट आंसर है मनु साहनी, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा। तो आईसीसी ने मनु साहनी को संगठन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में उनकी नियुक्ति की है। अब मैं आपको बता दूं कि सिंगापुर स्पोर्ट्स हब के पूर्व सीईओ और ईएसपीएन स्टार स्पोर्ट के प्रबंध निदेशक साहनी आईसीसी विश्व कप 2019 के बाद जुलाई में डेविल रिचर्डसन के पद संभालने के साथ संगठन में शामिल हो जाएंगे। आईसीसी की बात करें तो आईसीसी के अध्यक्ष शशांक मनोहर और मुख्यालय दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में भारत के सबसे कम आयु के ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, इनमें जो राइट आंसर है चेन्नई के गुकेश। ऑप्शन यहाँ पर डी ए सही होगा, यानी कि डी गुकेश हैं, वो भारत के सबसे कम आयु के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। उनकी आयु है बारह वर्ष सात महीने और सत्रह दिन। इसके साथ वो दुनिया के दूसरे सबसे कम आयु के ग्रैंड मास्टर बने हैं और भारत के सबसे कम आयु के, भारत में इनका स्थान पहला होगा और वर्ल्ड में इनका दूसरा स्थान होगा। क्योंकि वर्ल्ड की बात करें तो यूक्रेन के सर्जेई करजाजिन वो सबसे कम आयु के ग्रैंड मास्टर हैं, उनकी 12 वर्ष 7 महीने की आयु में उन्होंने ये हासिल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, भारत के कौन से पर्वतारोही सात शिखरों और सात ज्वालामुखी शिखर पर चढ़ने वाले विश्व के सबसे कम आयु के पर्वतारोही बने हैं? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है सत्यरूप सिद्धांत, ऑप्शन ए सही होगा। तो उन्होंने 35 वर्ष और दो सौ बासठ दिन की आयु में ये उपलब्धि हासिल की है और वो दक्षिण कोलकाता से और पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, Khelo India youth games में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि श्री हरि नटराज ने अभी हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स आयोजित किए गए थे, उसमें सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, कौन सा देश ऑस्ट्रेलिया में सभी प्रारूपों में दो पक्षीय श्रृंखला जीतने वाली पहली मेहमान क्रिकेट टीम बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत। ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। तो भारत ने हाल ही में वनडे सीरीज में आ, उनको दो एक के अंतर से पराजित किया है और इसके साथ ही भारत ऑस्ट्रेलिया में तीनों प्रारूपों में द्विपक्षीय श्रृंखला जीतने वाला पहला मेहमान देश बन गया है। राइट, तो आपका ट्वेंटी एट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29, न्यायमूर्ति आसिफ खोसा ने किस देश के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो यहाँ पर देखिए जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो राइट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि पाकिस्तान। तो पाकिस्तान के हाल ही में नए मुख्य न्यायाधीश आसिफ खोसा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty question number thirty, Uttar Pradesh सरकार ने किस जिले की मुगलसराय तहसील का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रखे जाने की घोषणा की है? तो इसका जो राइट आंसर है चंदौली, ऑप्शन डी सही होगा। तो 18 जनवरी 2019 को उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में मुगलसराय तहसील का नाम बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रखने की घोषणा की है। और इससे पहले भी अगस्त 2018 में मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम भी बदलकर पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम पर रखा गया था। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, हाल ही में किस सांसद को संसद रत्न से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है अनुराग ठाकुर, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो उनको हाल ही में अवार्ड मिला है और इनको अवार्ड ज्यूरी समिति का पुरस्कार प्राप्त करने वाले ये पहले भाजपा के सांसद भी बन गए हैं, ठीक है। और 12 सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार से अब तक सम्मानित किया गया है और इसे 2010 में पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के सुझाव पर इस पुरस्कार को स्थापित किया गया था। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32, हाल ही में पंद्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ पर शुरू हुआ है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए, इनमें जो राइट आंसर है वाराणसी, ऑप्शन यहाँ पर आपका ए सही हो जाएगा। अब आपको पता होना चाहिए इस वर्ष की थीम क्या है। तो इस वर्ष का जो विषय है वो है role of Indian diaspora in building new India, right. और इसमें मुख्य अतिथि के रूप में मॉरिशस के प्रधानमंत्री श्री परविंद कुमार जुगनौथ इसमें मुख्य अतिथि रहे थे, राइट। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि उद्घाटन के अवसर पर युवा प्रवासी भारतीय दिवस और उत्तर प्रदेश प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन भी किया गया। और सूचना और प्रसारण मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर ने एक भारत स्वच्छ भारत और सरदार पटेल और गांधी के सपनों के भारत के विषय पर एक डिजिटल प्रदर्शनी का भी आयोजन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty three, Khelo India youth games 2019 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है महाराष्ट्र, ऑप्शन ए सही होगा। तो 20 जनवरी 2019 को पुणे में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का हाल ही में समापन हुआ है और इसमें महाराष्ट्र 228 पदक के साथ पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा है, जबकि हरियाणा और दिल्ली इसमें क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहा है। ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता दूँ कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो आयोजन होता है वो युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four, ICC test और one day player of the year जो कि पुरुष की बात की जा रही है, इसमें 2018 में किसे चुना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा विराट कोहली, ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। तो विराट कोहली को हाल ही में ICC cricketer of the year, ICC man test cricketer of the year और ICC ODI player cricketer of the year के लिए सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जीतने वाले वो इतिहास के ऐसे पहले खिलाड़ी बन गए जिन्होंने तीनों प्रकार की ये ट्रॉफी जीत ली है। यहाँ पर देखिए आईसीसी की बात की गई तो मैं आपको बता दूँ आईसीसी के अध्यक्ष है शशांक मनोहर, मुख्यालय है इसका दुबई में, और हाल ही में आईसीसी के मुख्य कार्यकारी के रूप में मनु साहनी की नियुक्ति हुई है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five, Andry Rajoelina ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो इसका जो राइट आंसर है मेडागास्कर, ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। तो मेडागास्कर के नए हाल ही में जो राष्ट्रपति बने हुए हैं वो हैं एंड्री राजोएलिना। यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूँ कि उन्होंने कुल छप्पन प्रतिशत वोट हासिल किए हैं और पूर्व राष्ट्रपति मार्क रावलोमना को उन्होंने पराजित किया। मेडागास्कर की बात करें तो मेडागास्कर की राजधानी है एंटानारिवो और प्रधानमंत्री हैं क्रिश्चियन निट्रे और ये अफ्रीका महाद्वीप के पास स्थित है और हिंद महासागर में इसकी स्थिति है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six, ICC का emerging player of the year का खिताब किसने जीता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऋषभ पंत, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी का emerging player of the year हाल ही में ऋषभ पंत को चुना गया है और 21 वर्षीय इस विकेट कीपर बल्लेबाज ने चार मैचों की टेस्ट सीरीज में 350 रन बनाए, जिससे भारत ने इकहत्तर वर्ष के इतिहास में 11 प्रयासों के बाद ऑस्ट्रेलिया में दो एक के अंतर से सीरीज भी जीती है, राइट। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिडनी के चौथे टेस्ट में नाबाद एक सौ उनसठ रन की पारी के साथ ही ऋषभ पंत ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट शतक बनाने वाले पहले भारतीय विकेट कीपर भी बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान मिला है? यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर होगा, ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछी जा सकता है क्योंकि ये ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट का ये क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि अस्सीवां स्थान मिला है। ठीक है, वैश्विक में जो विश्व में जो प्रतिस्पर्धा है, कंपटीशन है, इसकी रैंकिंग जारी की गई है, इसमें भारत को अस्सीवां स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, प्रख्यात गुजराती कवि सीतांशु यशचंद्र को हाल ही में किस सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन है, इनमें जो right answer option B Saraswati Samman. Right, Saraswati Samman के बारे में मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि सरस्वती सम्मान कब शुरू हुआ था, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हाल ही में प्रधानमंत्री ने प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना कब शुरू की है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए, इनमें जो राइट आंसर है ऑप्शन बी बाईस जनवरी दो हज़ार उन्नीस। ठीक है, और इसमें क्या है कि इसके तहत भारत में धार्मिक प्रवासियों के एक समूह को एक वर्ष में दो बार भारत के धार्मिक स्थानों पर ले जाया जाएगा और 40 भारतीय मूल के लोगों का पहला जत्था प्रवासी भारतीय दिवस पर भी जाएगा। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, हाल ही में ग्लोबल इन्वेस्टर्स शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? यहाँ पर देखिए जो चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है चेन्नई, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो तमिलनाडु सरकार ने चेन्नई में ग्लोबल इन्वेस्टर्स शिखर सम्मेलन का हाल ही में दूसरा संस्करण आयोजित किया है और इसका उद्घाटन रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number forty one, Yes Bank का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर है ऑप्शन डी रवनीत गुल, जो कि यस बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली में नेताजी सुभाष चंद्र बोस संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है। आगे देखते हैं किस देश के राष्ट्रपति सिरिल रामफोसा 2019 की गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि होंगे? तो इसका जो राइट आंसर है दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका के जो राष्ट्रपति हैं सिरिल रामफोसा, वो गणतंत्र दिवस की परेड के मुख्य अतिथि थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, हाल ही में भारत रत्न 2019 किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? यहाँ पर चार, चार ऑप्शन में option A Pranab Mukherjee, option B Nanaji Deshmukh, option C Bhupen Hazarika, यानी कि इन सभी को मिला है तो इस तरह से ऑप्शन यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं कि जो प्रणब मुखर्जी हैं वो भारत के पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं और इसमें जो नानाजी देशमुख हैं वो प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता रहे हैं, कार्यकर्ता रहे हैं और भूपेन हजारिका मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया है, जो कि संगीतकार रहे हैं। ठीक है, तो इनको ये पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45, सरकार ने हाल ही में कुल कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2019 प्रदान किए जाने की घोषणा की है? तो इसका जो राइट आंसर है 112 है।
ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है? यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि इस सूची में कुल चार पद्म विभूषण हैं, चौदह पद्म भूषण है और चौरानवे पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए गए हैं, जिसमें कि बीस महिलाएँ भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number forty six, Australian Open tennis tournament में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका जो राइट आंसर है नाओमी ओसाका, ऑप्शन यहाँ पर ए सही हो जाएगा। तो नाओमी ओसाका ने 26 जनवरी 2019 को ऑस्ट्रेलियन ओपन में महिला एकल का खिताब जीता है और टेनिस में जापान के जापान की नाओमी ओसाका 2001 के बाद से back to back grand slam जीतने वाली पहली खिलाड़ी भी बनी है और उन्होंने 2018 में यूएस ओपन भी जीता है और वे विश्व की नंबर एक रैंकिंग हासिल करने वाली पहली जापानी खिलाड़ी भी बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 47, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का Hindi word of the year किसे घोषित किया गया है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है नारी शक्ति, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। तो 26 जनवरी को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने नारी शक्ति को वर्ष 2018 का हिंदी दिवस, हिंदी शब्द घोषित किया है और नारी शक्ति जो शब्द है वो संस्कृत से लिया गया है और इसे आ, अलग करने पर नारी शब्द का अर्थ है महिला और शक्ति का अर्थ है ताकत, ठीक है। और ऑक्सफोर्ड ने वर्ष 2017 के आधार को वर्ष में हिंदी शब्द में आधार जो शब्द था उसको नामित किया गया था और 2018 में नारी शक्ति को ये नाम दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 48, Australian Open tennis tournament में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसका जो राइट आंसर है, जो पुरुष एकल का खिताब जीता है वो नोवाक जोकोविच ने जीता है, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 49, कौन सा देश जापान को पीछे छोड़ते हुए विश्व का दूसरा सबसे बड़ा क्रूड स्टील निर्माता बना है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत, ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। तो केंद्रीय इस्पात मंत्रालय ने 28 जनवरी 2019 को इस्पात उद्योग में सुरक्षा मानकों की निगरानी के लिए सुरक्षा निदेशालय स्थापित करने की घोषणा की है और इस अवसर पर भारत इसमें जापान को पीछे छोड़ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, वैश्विक भ्रष्टाचार सूचकांक 2018 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो राइट आंसर ऑप्शन डी अठहत्तरवां स्थान इसमें भारत को मिला है। चीन और पाकिस्तान इसमें क्रमशः सतासीवें और एक सौ सत्रहवें स्थान पर हैं और इस सूचकांक के अनुसार डेनमार्क और उसके बाद न्यूजीलैंड सबसे कम भ्रष्ट हैं, यानी कि ये पहले रैंकिंग पर हैं, यानी कि सबसे कम भ्रष्ट हैं। और सोमालिया, सीरिया और दक्षिण सूडान ये दुनिया के सबसे भ्रष्ट देशों की सूची में शामिल किए गए हैं, जो कि अंतिम पायदान पर है, राइट। तो इस वीडियो के हम लोगों ने 50 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और लाइक करने के बाद अपने किसी फेसबुक या व्हाट्सएप की एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर जरूर कीजिए। इसकी पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई, उस पर लिंक पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।